डोक साब, IVF के इंजेक्शन किते दिन तक लगते हैं? IVF के इंजेक्शन 10 से 15 दिन तक लगते हैं पेशेंट को. ये पेशेंट के पीरिड के 2nd day या महवारी के दूसरे दिन से चालू होते हैं. ये इंजेक्शन रोजाना लगते हैं. पेशिंट को 30-34 दिन पर अल्टरसाउंड के लिए बुलाया जाता है अल्टरसाउंड में जब हमें दिखता है कि फॉलिकल या अंडा पक चुका है उसके 36 गंटे के बाद बेहोशी में महिला के अंदर से अंडे निकालने के बाद उनके पती के शुकरानों के साथ इन अंडों को मिलाया जाता है और यह एक आधूनेक लैप में होता है तीसरे दिन या पांचवे दिन जैसे ही भुरून की ग्रोथ हम देखते हैं हम पेशिंट या महिला के अंदर ये भुरून बना कर वापस रख देते हैं